ल्ओनुम्नमा भग्वत वासुद्याय जैस्रीहरी समावर्टो अनेभृतात्मा दुर्ययो दूर्तकत्मा दूलबो दुर्गमो दुर्गो। दुरावासों दुरारिहा, सुभागो लोकसारंग、 सुतनत लूब्ature सुतनत लूग। महादेव जी कहते हैं पारवती अब मैं गीता के 16 अध्याय का महात्म बताऊंगा सुनो गुजरात में सवराष्ट नाम की एक नगर है वहां खडग बाहु नाम के राजा राजी करते थे जो दूसरे इंद्र के समान प्रतापी थे उनके एक हाथी था जो मद बहाया करता और स साकलों और लोहें के खंबों को तोड़ पुड़ कर बाहन निकला हाथी वान उसके दोनों और अंकुष लेकर डरा रहे थे किंत प्रोधावस उन सब की अवहेलना करके उसने अपने रहने के अस्थान हाथी सार को धा दिया उस पर चारों और से भालों की मार पड़ रही थ हाथी को तनिक भी भै नहीं हो रहा था इस कवतूहल पूर्ड गटना को सुनकर राजा आये उन हाथी को मानने की कला में निपुड राजकुमारों के साथ वहां आये आकर उन्होंने उस बलवान दंतेल दंतेले हाथी को देखा नगर के निवासी अनिकाम धंतों की सिंता छ खड़े होकर उस महाभयंकर गजराज को देखते रहे इसी समय कोई ब्रामण तालाब से नहा कर उसी मार्ग से लोटे वे गीता के सोलावे अध्याय का अभयम आदि कुछ स्लोकों का जब कर रहे थे पुरवासियों और पीलवानू महावतों ने उन्हें बहुत मना किया चि से चारो दिसाओं को ब्याप्त करता हुया लोगों को कुछल रहा था वे ब्रामण उसके बाते हुए मद को हाथ से छूकर कुछल पूरवक निर्भयता से निकल गए इससे वहां राजा तथा देखने वाले पुरवासियों के मन में इतना बिसमय हुआ कि उसका बरण नहीं प्रणाम किया और पूछा ब्रह्मन आज आपने या महान अलोकिक कार किया है क्योंकि इस कार के समान भहेंकर गजराज के सामने से आप सकुसलोट आए हैं प्रभो आप किस देवता का पूजन करते तथा किस मंत्र का जब करते हैं बताइए आपने कौन सी सिद्धि प्राप हुई हैं महादेवजी काते हैं तब हाथी का कवतू हल देखने की इच्छा छोड़कर राजा अब्रामण देवता को साथ लेकर अपने महल में आए वहाँ सुब महूरत देखकर एक लाग स्वण मुद्रावों की दक्षिडा दे उन्होंने ब्रामण को संतुष्ट किया और उनसे गीता मंत्र की दिख्छा ली गीता के सुहला में अध्याय के अभयम आदिकुछ लोकों का अभ्यास कर लेने के बाद उनके मन में हाथी को छ उसी मत घजराज का बंदन को लुआया वो निर्भय हो गए राज के सुख विलास के प्रति आदर का भाव नहीं रहा वे अपना जीवन त्रवत समझकर हाती के सामने चले गए सासी मनुष्यों में भी अग्रगण राजा खडग बाव मंत्र पर विश्वास करके हाती के समी पाए और मद की अनुवरत धार्दा बहते हुए उसके गंड अस्तल को हाथ से चूकर सकुसलोट आये काल के मुख से धार्मिक और खल के मुख से साधु पुरुस की भाति राजा उस गजराज के मुख से बचकर निकल आये नगर में आने पर उन्होंने अपने राजकुमार को राज पर अभी अभी शिक्त कर दिया तथा सोयं गीता के सोहलवे अध्याय पाठ करके परमगत के उप्राप्त की स्री कृष्ण गो विंद्य हरे मुरादे एनातनारैर वाशुदेव जय स्री रादे जय स्री रादे कृष्णा झाल